Hello students, my name is Darshana Desai from Ashwamegh Vidyalaya. Today's our subject is English reading. तो आज हम नवनीत इंग्लिश प्राइमर में रीड करेंगे okay in previous video we read let three letter word eighty and this one page okay and today we read AD word page number 8 a three letter word AD word okay so यहाँ पे ऑलरेडी सम वर्ड दिए हैं। सो फ़र्स्ट लेटर जो फ़र्स्ट लेटर है, यहाँ पे जो भी फ़र्स्ट लेटर है, उसको हम each each of the word separate sound करेंगे okay and second and third word है, उसको टुगेदर साउंड करेंगे, दोनों को साथ में बोलेंगे। फ़र्स्ट लेटर जैसे हमने प्रीवियस वीडियो में एटी वर्ड में किया था, ब AT bat bat AT word हमने साथ में साउंड किया था। वैसे सेम आज हम ए डी वर्ड को साथ में साउंड करेंगे ओके सो फ़र्स्ट लेटर है बी ब ए डी ओके तो बैड ए डी वर्ड को हमें साथ में साउंड करना है। Bad bad okay bad B A D bad B A D bad okay bad मतलब खराब। जब कोई आ, आप जब मिसबिहेव करते हो तो आपकी मम्मा या टीचर्स कोई भी आपको बोलते हैं ना बैड बिहेवियर ओके वैसे। D A D dad D A D dad D A D dad आप जब बोलोगे ना तो आपको समझ में आएँगे D A D A D जो है वो साथ में साउंड करेगा। डैड ओके डैड मतलब पापा, पप्पा ओके फादर को क्या बोलते हैं हम? डैड आप बोलते हो ना डैड डैडी पापा ओके वो। Then F A D fad F A D fad F A D fad fad मतलब कुछ बैड हैबिट्स होती है ना उस, या फिर कोई चीज़ की हमें लत लगती है, ये चाहिए ही चाहिए हमें। લત લગ, લત લાગવું. આપણે કહીએ ને ગુજરાતીમાં લત લાગે છે એ લત લાગવું. बैड हैबिट और गुड हैबिट कई कई बार गुड हैबिट की भी लत लगती है ओके सो वो वाली। यानी आप कभी करते हो ना, ये चाहिए मुझे, आज मैंने कोल्ड ड्रिंक आपने आज आपको आपके पापा या मम्मा ने कोल्ड ड्रिंक पिलाया तो दूसरे दिन भी मुझे चाहिए ही चाहिए। ऐसे जब आप जिद करते हो ना, वो लत।
H A D had H A D had okay H A D had had मतलब जो कोई चीज़ हमारे पास होती है I had अगर आपको कोई पूछे कि you have pencil तो आप, अगर आपके पास है पेंसिल तो आपको आंसर देना है I had मेरे पास है ओके जो कुछ चीज़ हमारे पास होती है उसको हैड बोलते पास पास આપણી પાસે હોવું okay then L A D lad L A D lad L A D lad lad मतलब सी ये कौन है? यंग बॉय है ना? छोटा बे थोड़ा यंग है ना બચ્ચા છોકરો ગુજરાતીમાં આપણે કહીએ ને છોકરો લાઈક you boys young boy ने यंग बॉय को हिंदी इंग्लिश में लैड भी बोलते हैं हम okay lad L A D lad then M A D mad M A D mad M A D mad mad मतलब पागल ओके जब आप कुछ मस्ती करते हो या कुछ ज़्यादा मस्ती करते हो, आपको बोलते are you mad क्या आप पागल हो क्या? ऐसे बोलते ना। या फिर मम्मा आपको बोलती है ना, ગાંડો થઈ ગયો છે કે શું? એવું બોલે છે ને મમ્મા? वो वाला mad M A D mad then P A D pad P A D pad P A D pad like this okay बहुत सारे पेजेस होते हैं, उसका बंच होता है, उसको पैड बोलते हैं, या फिर પાટિયું જેના ઉપર તમે નોટબુક ટેક્સ્ટબુક મૂકીને રાઇટિંગ કરો છો ને, એ pad okay then S A D sad S A D sad sad यानी कि उदास होना। जब हमारा मूड नहीं होता है तो हम उदास रहते हैं ना हाँ? मूड ऑफ होना, ऐसे बोलते हैं ना, आज मेरा मूड ऑफ है, वो वाला सैड। जब हम उदास होते हैं तो उसको क्या बोलेंगे? सैड। ओके, आपको ये video two to three times देखना है, ओके? एंड then आपकी बुक में आपको ये रीड करना है। Okay students, bye, thank you.